नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपनी ही यूट्यूब चैनल BEERU ACADEMY पर। डियर, आज हम बात करेंगे डीएलएड साथियों के लिए एक बुरी खबर आई है। PNP ने जारी किया है एक नया आदेश। छात्रों का भविष्य अधर में अटका है। कोर्ट के अंतिम आदेश पर अब छात्रों की नज़र टिक गई है। तो अगर आपने डीएलएड किया है या उससे संबंधित किसी भी कोर्स में एडमिशन्स लिया है तो वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, इसी तरह की सटीक और ऑथेंटिक अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। आइए आपको दिखाते हैं पूरा मैटर क्या कुछ हुआ है। आपकी स्क्रीन पर लगा हुआ है, सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश प्रयागराज के द्वारा एक लेटर जारी किया गया है। इस लेटर में डियर मैं आपको बता दूं कि क्या-क्या बातें मेंशंस की गई हैं PNP सचिव कार्यालय के द्वारा। आप देख पा रहे हैं ये माननीय न्यायालय पत्र संदर्भ है और सचिव परीक्षा प्राधिकारी द्वारा ये लेटर जारी किया गया है। इसमें उन छात्रों की बात की गई है जिसमें किसी भी साथी के तीन बार जब बैक लग जाता है बीटीसी कोर्स में या डीएलएड में, तो उसका जो सेमेस्टर है वो कहीं ना कहीं पूरी तरीके से बैक हो जाता है। लेकिन जब एक ही सब्जेक्ट में लगातार तीन बार बैकें आती हैं तो कहीं ना कहीं जो डीएलएड होता है या बीटीसी होता है उसका वो इनवैलिड हो जाता है। लेकिन पिछले सत्र में एक नई व्यवस्था की गई थी एससीईआरटी कार्यालय लखनऊ के द्वारा कि जिसके तीन बार भी बैक लगा था उसको प्रत्यावेदन लेकर के एक चौथा मौका दिया गया था और जो छात्र चौथे मौके में सफल हो गए थे तो उनका जो बीटीसी या डीएलएड था वो एकदम सही कर लिया गया था, यानी कि उसके जो प्रमाण पत्र हैं वो जारी कर दिए गए थे। लेकिन ऐसी ही घटनाएं 2019 के सेमेस्टर्स में आई तो वो लोग जो है एससीईआरटी कार्यालय पहुंचे और उन्होंने भी प्रत्यावेदन देने की बात की। तो एससीईआरटी कार्यालय ने उनके प्रत्यावेदनों को लेने से मना कर दिया, कहा कि इस बार चौथा मौका हम नहीं दे पाएंगे। वो छात्र गए हाई कोर्ट और हाई कोर्ट के आदेशानुसार जो है इस मैटर्स को जब हाई कोर्ट में हायर किया गया तो PNP हाई कोर्ट में छात्रों की मांग ये की गई कि या तो हमें भी एक प्रत्यावेदन के माध्यम से परीक्षा देने का मौका दिया जाए PNP कार्यालय द्वारा, अन्यथा जो छात्र पहले जो है पास हुए हैं इसी प्रत्यावेदन के आधार पर उनके रिजल्ट को भी रद्द किया जाए। तो इसको देखते हुए जब कोर्ट ने PNP से ये मामला तलब किया तो तुरंत PNP ने एक नई नोटिस जारी कर दी और जो छात्र 17, 18, 19 किसी भी बैच के रहे हों और तीन बार बैक थी और प्रत्यावेदन में पास हुए, उन छात्रों की जो मार्कशीट थी, अंक पत्र था, उनको तत्काल प्रभाव से रोक देने का जो लेटर है ये आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, PNP द्वारा जारी किया गया है।
समस्त शिक्षण संस्थानों को, निजी डीएलएड संस्थान हो या डाइट संस्थान हो, वहाँ पर उन साथियों के प्रमाण पत्र नहीं दिए जाएंगे जो तीन बार के बैक के बाद प्रत्यावेदन से पास हुए हैं। तो कहीं ना कहीं डीएलएड साथियों के लिए एक बुरी खबर है। ये उन साथियों के लिए जो प्रत्यावेदन से पास हुए थे, पिछले जो पास हुए हैं उनका भी जो रिजल्ट है, मार्कशीट है, वो नहीं मिलेगी। अब या तो उन सभी साथियों को और मौका मिलेगा चौथे प्रत्यावेदन के लिए जो अन्य सेमेस्टर्स के हैं, अन्यथा जो पहले से पास हुए हैं प्रत्यावेदन से उनका भी रिजल्ट कहीं ना कहीं अधर में आ गया है। अब कोर्ट का जो अंतिम निर्णय होगा उसी आदेश पर सबकी नज़र टिक गई है। आखिर सबको मौका मिलेगा या जो पहले से पास हैं प्रत्यावेदन दे करके उनका भी जो btc DELED है वो भी इनवैलिड होगा। ये देखने वाली बात होगी, आगे आने वाले समय में इस पर स्पष्ट हो पाएगा माननीय इलाहाबाद हाई कोर्ट के द्वारा। लेकिन PNP ने तब तक के लिए जो पहले पास अभ्यर्थी हैं उनके अंक पत्र पर, प्रमाण पत्र पर पूरी तरीके से रोक लगा दी है। उन साथियों को अभी जो चौथे प्रत्यावेदन से पास हुए हैं उनको किसी भी प्रकार का कोई अंक चिट जो है वो डीएलएड या बीटीसी का नहीं मिल पाएगा। आप इस मुद्दे को किस प्रकार से देखते हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thank you.